हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में देखेंगे एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका विष कक्षा आठ, विषय है आपका विज्ञान। तो अपन इस वीडियो से आज से विज्ञान स्टार्ट करने वाले हैं, तो आपको एक के बाद एक वीडियो मिलती रहेंगी। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को क्लिक करके रखना ताकि हर हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो अपना पहला पार्ट है इसमें फसल उत्पादन एवं प्रबंध, तो इसमें अपन इसका सॉल्यूशन देखने वाले हैं, ठीक है ना। तो इसमें अपने क्वेश्चन और साथ ही साथ उनके आंसर देखेंगे। तो चलिए अपन चलते हैं अपने पार्ट पर। तो यहाँ से अपना पार्ट स्टार्ट होता है। पार्ट एक, फसल एवं उत्पादन एवं प्रबंध। तो अति लघुत्तरीय प्रश्न है अपना, फसल को कितने वर्गों में बांटा गया है, प्रत्येक वर्ग के दो दो उदाहरण लिखिए। उत्तर है अपना, फसल को दो वर्गों में बांटा गया है, खरीफ की फसल धान, मक्का, सोयाबीन आदि। अगला है रबी की फसल, गेहूं, चना, मटर, सरसों आदि। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन है अपना, खरपतवार फसलों को किस प्रकार नुकसान पहुंचाते हैं, अपन को लिखना है। खरपतवार जल, पोषक तत्व, जगह और प्रकाश की स्पर्धा कर फसल की वृद्धि पर प्रभाव डालकर मुख्य फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। स्पर्धा मतलब कि एक दूसरे मुकाबला करते हैं, ये जगह घेर लेते हैं ज़्यादा और मुख्य पौधे को बढ़ने के लिए जगह नहीं मिलती है, ठीक है ना, उससे नुकसान होता है। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी में रहने वाले सूक्ष्म जीवों को किसान के मित्र क्यों कहा जाता है? अपना आंसर है, मिट्टी में रहने वाले केंचुए सूक्ष्म जीव को किसान के मित्र कहा जाता है क्योंकि यह मिट्टी को पलटकर पोला कर देते हैं तथा ह्यूमस बनाते हैं, ह्यूमस मिट्टी को बना देते हैं जिससे अपनी पौधे जल्दी ग्रो कर जाते हैं उसमें, <clears throat> इसलिए सूक्ष्म जीव आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, सीड ड्रिल यंत्र द्वारा बुआई करने से क्या लाभ है? अपना आंसर होगा, सीड ड्रिल यंत्र द्वारा बुआई करने से बीजों में समान दूरी एवं गहराई बनी रहती है और बीज मिट्टी द्वारा ढके जाते हैं। सीड ड्रिल द्वारा बुआई करने से समय एवं श्रम दोनों की बचत होती है, ठीक है ना। आगे चलेंगे अपन, अगला क्वेश्चन है, यहाँ से लघुत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं अपने। खाद देने से फसलों को क्या क्या लाभ है? उत्तर है अपना, खाद देने से फसलों को निम्न लाभ होते हैं। क्या क्या? मिट्टी, इससे मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है, इससे मिट्टी भुरभुरी एवं सारंध्र होती है। सारंध्र का मतलब यानी कि उसमें रंध्र हो जाते हैं तो पौधा जल्दी से ग्रो कर सकता है, जिसके कारण गैस विनिमय सरलता से होती है। इसके बाद है इस इससे मित्र जीवाणु यानी कि जैसे केंचुए वगैरह को मित्र जीवाणु उन्हीं को कहा जाता है, की संख्या में वृद्धि हो जाती है और जैविक खाद से मिट्टी का गठन सुधर जाता है। आगे अगला क्वेश्चन देखेंगे अपन। अगला क्वेश्चन है, ताज़ा फल से में नमी की मात्रा अधिक होती है, यदि फसल के दानों बीजों को सुखाए बिना भंडारित किया जाता है तो उनके खराब होने की अथवा जीवों द्वारा आक्रमण से वे अंकुरण के लिए अनुपयोगी हो जाते हैं। अतः भंडारण से पहले दानों यानी कि बीजों को धूप में सुखाना आवश्यक है, जिससे उनकी भी नमी कमी आ जाए, नमी में कमी आ जाए, ठीक है ना। तो फसल के भंडारण का अपन ने क्वेश्चन देख लिया है, मैंने पढ़ा नहीं कोई इसके लिए सॉरी। अगला क्वेश्चन है, फसल बोने से पूर्व आप स्वस्थ बीजों का चयन किस प्रकार करेंगे? आंसर देखेंगे अपन। अच्छी गुणवत्ता वाले स्वस्थ बीजों का चयन करने के लिए हम उन्हें पानी में डालते हैं, जिससे अच्छे व स्वस्थ बीज पानी में बैठ जाते हैं और क्षतिग्रस्त व खोखले बीज हल्के होने के कारण जल के ऊपर तैरने लगते हैं, जिन्हें हम अलग कर स्वस्थ बीज फसल में बोने के काम में लाते हैं। तो अपन ने क्वेश्चन देखा। अगला क्वेश्चन है, जल की कमी वाले क्षेत्रों में सिंचाई किस विधि से किया जाता है? विधि का नाम लिखिए एवं चित्र बनाइए। तो जल की कम वाले, कमी वाले क्षेत्रों में ड्रिप बूंद बूंद सिंचाई प्रणाली का उपयोग किया जाता है। तो एक ऐसा चित्र आपको बना लेना, आपकी पुस्तक में दिया गया है तो आप पुस्तक से देखकर बना लेंगे, और नहीं तो देखिए मैंने आपको बनाया हुआ है तो आप ये देखकर बना सकते हैं। जैसे खेती हो गई अपनी, और ये कुआँ है, कुआँ में जेट मतलब मोटर लगा हुआ है, ये जा रही है अपनी सिंचाई। तो यहाँ पर ऐसी पाइपलाइन डली होती है जो कि बूंद बूंद करके सभी यहाँ पर रिश्ती है, ठीक है ना। आगे चलेंगे अपन। अगला क्वेश्चन है अपना दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, उर्वरक और खाद में अंतर है लिखिए। तो उर्वरक और खाद में निम्न अंतर है, कौन कौन से अंतर है अपन देखेंगे। जैसे उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है, जबकि खाद एक प्राकृतिक लवण है जो गोबर एवं पौधे के अवशेष के विघटन से प्राप्त होता है। उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है, जबकि खाद खेतों में बनाई जा सकती है। अगला है, उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होती, जबकि खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होती है। आगे देखेंगे अपन, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए किसान कौन-कौन से तरीके उपयोग में लाते हैं, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो उत्तर है अपना, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए किसान खेतों में खाद डालते हैं ताकि मिट्टी में पोषक तत्वों की उचित मात्रा, पर्याप्त मात्रा बनी रहे। तो यहाँ पर देखिए अपन ने पूरे क्वेश्चन देख लिए हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके सभी दोस्तों की मदद हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।